Hello everyone, all in delicious kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं thepala भाजी। बहुत ही फेमस रेसिपी है ये गुजरात की और इसको एज ए स्नैक या ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं thepala भाजी बनाना। इसके लिए सबसे पहले हमें बनानी है aloo bhaji. उसके लिए मैंने दो potato को कट कर लिया है। अभी हमें क्या करना है, एक पैन में पाँच से छः टेबल स्पून oil लेना है, उसको गर्म होने देना है। इसमें हमको डालना है थोड़े से राई के दाने और कुछ करी पत्ता हम इसमें डाल देंगे। ये आलू की सब्जी है और थेपले के साथ खाई जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। सिंपल सी सब्जी है बट खाने में बहुत मज़ा आता है इसे। अभी हमें यहाँ ले लेना है नमक, जैसा आप खाना पसंद करते हैं कम ज़्यादा उस हिसाब से नमक ले लें। और एक टेबल स्पून मैं यहाँ red chilli powder ले रही हूँ, लाल मिर्च का powder. One fourth table spoon मैंने यहाँ हल्दी पाउडर लिया है और आधा चम्मच धनिया पाउडर लिया है और थोड़ी सी मैंने यहाँ ली है kasuri methi. अब हमें इसको अच्छी तरह से चलाते हुए पकाना है। इसको हम बनने देते हैं, तब तक हम अपना थेपले के लिए आटा लगा लेते हैं। इसके लिए मैंने एक बोल में एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है और जस्ट उसका ही आधा हमें यहाँ बेसन या gram flour ले लेना है। और इसमें मैंने एक कप मेथी के पत्ते लिए हैं, इनको मैंने अच्छी तरह से धो लिया था और मोटा मोटा काट लिया है। और एक चम्मच हमें यहाँ ले लेना है अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट। इसमें वन फोर्थ कप जाएगा दही और नमक ले लेना है टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ी सी मैंने यहाँ red chilli powder लिया है, लाल मिर्च का powder, one fourth table spoon. One fourth table spoon ही मैंने यहाँ पे turmaric powder यानी हल्दी पाउडर ले लिया है। आधा टेबल स्पून मैं यहाँ पर धनिया पाउडर ले रही हूँ। वन फोर्थ टेबल स्पून ही ajwain ऐड करना है हमें और वन फोर्थ टेबल स्पून ही हमें यहाँ पर जीरा ऐड करना है। दो टेबल स्पून हमें इसमें oil ऐड करना है और इसको अच्छी तरह से गूंथ लेना है। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छा सा डो तैयार करना है। जैसे हम पूड़ियों के लिए आटा तैयार करते हैं ना डो लगा के, सेम वैसे ही करना है, ज़्यादा पानी की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए डो हमारा लगभग बन के रेडी है, तैयार हो चुका है। अब हम इसको रख देते हैं दस मिनट के लिए। एक चम्मच oil इसमें डाल देते हैं ताकि वो अच्छा सा स्मूथ बन जाए।
अभी हम अपनी भाजी को देख लेते हैं। aloobhaji जो हमने बनाई है, ये देखिए छः से सात मिनट में भाजी हमारी बन के रेडी हो जाती है, क्योंकि हम यहाँ पे potato पतले पतले काटते हैं ना, इसलिए। तो भाजी हमारी बिल्कुल रेडी है बनके। अभी हम थेपले के आटे को चेक कर लेते हैं। आटा सेट हो चुका है। अब हम इसमें से छोटी छोटी लोई लेंगे और एक चक, चकले पे इसको हमें बेल लेना है। थोड़ा सा आटा लगा लें या घी लगा लें या oil लगा लें, उससे इसको बेलने में आसानी होती है, क्योंकि इसमें बेसन पड़ा हुआ था थोड़ा सा ये चिपकती है बेलन से। तो इसमें आटा, सूखा हुआ आटा या घी लगा के भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से हमें पूरे अपने थेपले बेल लेने हैं। थोड़ा सा पतला अच्छी तरह से बेलना है इसको और इसको हमें सेक लेना है तवे पर oil डाल के। अगर सरसों का तेल आप खाना पसंद करते हैं तो उसमें ज़रूर सेकें, क्योंकि बहुत टेस्टी बनते हैं उसमें। ये देखिए थेपला हमारा एक साइड से सिक चुका है। अब दूसरी साइड से भी हम इस पर oil लगा देते हैं और अच्छे से तरह इसको हमें सेक लेना है। दूसरा थेपला भी हमें इसी तरह से रेडी कर लेना है। बहुत ही टेस्टी बनते हैं थेपले और इनका खाने का अलग ही मज़ा होता है। आप इनको ज़रूर ट्राई करें घर पर। ये देखिए थेपला हमारा एक सिक चुका है, दूसरा भी हम इसी तरह से इसको सेक लेंगे और सारे थेपले हमें इसी तरह रेडी कर लेने हैं। और मीडियम लो फ्लेम पर ही हमें इन्हें सेकना है, हाई फ्लेम पर नहीं सेकना, नहीं तो ये कच्चे रह जाते हैं। इतना ध्यान रखें तो आपके थेपले परफेक्ट सेकेंगे। तो लीजिए थेपले हमारे बनके रेडी हैं और आलू की भाजी भी हमारी बनके रेडी है। इसको आलू की भाजी के साथ सर्व करें, बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। दही के साथ भी सर्व करें और इसको ज़रूर बनाएं, ज़रूर खाएं। ये मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।